हेलो गाइस, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel technical MukeshRaj tech में। मैं आपको आज एक एक एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ। उसमें एक अर्निंग एप्लीकेशन है, इसका नाम है galo. Galo app एक एप्लीकेशन है जिससे आप अर्निंग कर सकते हैं। अर्निंग करने के बाद आप अपने पेटीएम में विड्रॉल कर सकते हैं। मैं इसकी आज kyc के बारे में बताने वाला हूँ कि kyc कैसे करते हैं। अपना पैन कार्ड लगाकर या आधार कार्ड लगाकर कोई भी आप kyc करने के बाद ही आपको इस ऐप से मनी का ट्रांसफ़र मिल सकता है। तो ठीक है, आपको Video को लास्ट तक देखना होगा, तभी आपके समझ में आएगा कि kyc कैसे करते हैं और कैसे मनी को विड्रॉल करते हैं। ठीक है, तो मैं चलता हूँ। आप देख सकते हैं ये आइकन दिख रहा होगा आपको यहीं पर galo का। अगर आपके पास एप्लीकेशन है तो आप यहाँ से देख सकते हैं, अगर आपके पास नहीं है तो मैंने लिंक में इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ठीक है गाइस, मैं चलता हूँ इस एप्लीकेशन की तरफ। अगर आपके पहले से इंस्टॉल है तो आप देख सकते हैं यहाँ से ये एप्लीकेशन है, आप देख सकते हैं यहाँ पर इसको आप इंस्टॉल कर सकते हैं। और मैं चलता हूँ इसकी kyc की तरफ। तो आपको पहले इसको एप्लीकेशन को इंस्टॉल और लॉगिन कर लेना है। अगर मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा। शो होने के बाद आपको अगर kyc करना है तो सबसे पहले आपको विड्रॉल, अगर आपके तीन सौ रुपये नहीं हुए हैं तो आप पहले उनको तीन सौ रुपये करें, उसके पश्चात ही आप kyc कर सकते हैं। तो आपके अगर तीन सौ रुपये हो चुके हैं तो आप यहाँ से kyc कर सकते हैं। विड्रॉल पर क्लिक करेंगे। विड्रॉ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर विड्रॉ पर क्लिक करना है। एक बात ध्यान रहे कि आप तीन सौ का रिडीम लगाएंगे तो आपको तीन इनवाइट की, तीन फ्रेंड्स के इनवाइट की बहुत ज़रूरत पड़ती है। अगर आप एक हज़ार का रिडीम लगाते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मिनिमम हंड्रेड फ्रेंड्स की ज़रूरत पड़ेगी इनवाइट कर, इनवाइट करने के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं दस हज़ार, इसमें दस हज़ार रुपये निकालने के लिए एक हज़ार फ्रेंड्स को इनवाइट करना पड़ता है। और आगे आप देख सकते हैं पचास हज़ार, पचास हज़ार में आपको एक हज़ार फ्रेंड्स, सॉरी दस हज़ार फ्रेंड्स को इनवाइट करना पड़ता है। तो आप अगर आप छोटे यूज़र हैं, अगर आप यूट्यूब नहीं चलाते हैं तो डायरेक्टली आप ज़्यादा से ज़्यादा तीन इनवाइट करें और अपने तीन सौ रुपये अपने पेटीएम में ले लें। तो मैं इस पर आपको तीन सौ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर विड्रॉल पर क्लिक करना है। विड्रॉ पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पर पेटीएम नंबर शो करने लगेगा। यहाँ पर आपको पेटीएम नंबर को भर देना है। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको पेटीएम नंबर भर देना है। यहाँ पर आप पेटीएम नंबर को भरेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर आपको पेटीएम नंबर को भर देना है nine eight zero eight six zero one eight one four. उसके बाद नाइन एट ज़ीरो एट मैं अपना पेटीएम भर देता हूँ। इसको भरने के बाद आपको यहाँ पर सेव पर क्लिक करना होगा। सेव कर सेव पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो नंबर है वो करेक्ट है कि नहीं, यहाँ से आप देख सकते हैं। उसके बाद ही आप कंफर्म कर सकते हैं। कंफर्म करने के बाद यहाँ पर आपको बाइंड सक्सेस का ऑप्शन दिखाई देगा। उसके बाद आपको एक ऑप्शन यहाँ पर नया खुल जाता है, kyc पेंडिंग, इसी के बारे में आपको बता रहा हूँ। तो ठीक है, इसके बाद आपको इस पर क्लिक करना है, विड्रॉल पर फिर से दोबारा से क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है complete KYC to withdrawal money. We need a valid ID to allow you to withdrawal money. You can submit one of the following. PAN card, only आप पैन कार्ड से ही kyc कर सकते हैं, केवल एक बार। One submission it may take up to seventy two hours. और उसके बाद फॉरेस्ट कंप्लीट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, यानी आपका अगर आप वेरी अभी अगर आप अभी kyc कर देते हैं तो आपके अगले बहत्तर घंटों में आपकी kyc को कंप्लीट किया जाता है। अगर आपका पैन कार्ड बेकार है या उसका ख़राब है या फिर उसका अलाउ नहीं है कोई गवर्नमेंट के द्वारा, तो आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ठीक है, तो अब मैं बता देता हूँ आपका सही है तो गो टू kyc पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर अपना आईडी प्रूफ नंबर, जो पैन कार्ड का आईडी प्रूफ नंबर है उसको भर दें। जैसे मैं भर देता हूँ, इसको सब कैपिटल भरना होगा। जैसे मैं भर देता हूँ G A B P B P M one six six one, उसके बाद है जे। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर जो पैन कार्ड का जो यूज़र है, जिसके नाम पर आईडी है, उसका पूरा नाम भरना है आपको। मैं भर देता हूँ अफजल मलिक, जैसे भर देता हूँ इसमें M A L I K Malik. ठीक है, इसके बाद आपको इसका स्टेट सेलेक्ट करना है। स्टेट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद मैं अभी उत्तर प्रदेश से हूँ तो उत्तर प्रदेश को मैं सेलेक्ट कर देता हूँ। इसके बाद आप डेट ऑफ बर्थ पर क्लिक करेंगे और डेट ऑफ बर्थ को फिल कर देना है।
जैसे पंद्रह पंद्रह सॉरी पंद्रह पाँच, यानी पाँचवा मंथ है। उसके बाद आपको इसका जो ईयर है वो सिलेक्ट करना है, ओके पर क्लिक कर दें। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है picture of your PAN card, तो इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से आप डायरेक्टली फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं, या तो आप यहाँ से अपलोड फ्रॉम गैलरी, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको रिसेंट में मिल जाएगा, मैंने जो किया है उसको आप दे सकते हैं। यहाँ से आपको इसको पूरा फुल कर देना है, जैसे कि जो galo app है उसको जो एजेंट होगा या कोई इसको चेक करने वाला होगा आपके डॉक्यूमेंट को, वो पूरा देख सके। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ से इसको क्लिक कर देना है, ओके पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको डायरेक्ट लास्ट ऑप्शन पर जाना है, सबमिट आईडी प्रूफ, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से आप देख सकते हैं वेरिफिकेशन सक्सेस हो, हो चुका है फ्रेंड्स। आपका इसमें लिखा हुआ है कि we will review your information within seventy two hours, don't forget check withdraw page. ठीक है, उसके बाद आपको अगर आपकी वेरी अगर आपकी जो आईडी दिया है, आपने पैन कार्ड दिया है, वो आपका एकदम करेक्ट है, तो आपकी वेरिफिकेशन हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ देख सकते हैं ओके पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखेगा kyc ऑडिटिंग, यानी अभी हमारी kyc पेंडिंग है। इसके बाद अगर आप विड्रॉ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि KYC under review, please check later, when it turn it succeed you can withdraw money. यहाँ पर आपको जो ऑडिटिंग लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको सक्सीड लिखा हुआ मिल जाएगा, तभी आप इसमें विड्रॉ लगा सकते हैं। अगर आप विड्रॉ लगाना नहीं जानते हैं तो मैं आपको एक वीडियो बना दिया हूँ, जो आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं आसानी से। ठीक है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमारे चैनल पर पहले पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको आसानी से लेटेस्ट वीडियो मिल सकें। और हाँ, आपको अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई दूंगा और उसका वीडियो भी बनाकर आपकी हेल्प करूंगा। ठीक है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।